दोस्तों वीवो का 91i है, जिसमें Charging Error का आइकन बना रहा है charging कनेक्ट करने पे। तो दोस्तों charging कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या एरर बना रहा है। तो दोस्तों इसमें बना आता है charging error, please contact after sale service nearest service centre. तो दोस्तों जैसे आपने देखा ये Charging Error इसमें बना हुआ आ रहा है। आप charging जैक change कर लो, चार्जर change कर लो, बैटरी change कर लो या उसका charging सब बोर्ड change कर लो, problem solve नहीं होती। तो hi guys, welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त Parvez, Parvez Mobile Master में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों स्टार्ट कर दिया है हमने Vivo Y91, Y93, Y91, Y92, Y91s, जितने भी ये मॉडल आते हैं जिनमें भी ये Charging Error की दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे ये Charging Error कितनी आसानी ट्रिक से हम सॉल्व कर सकते हैं बिना charging कनेक्टर रिप्लेस किए हुए, बिना charging सब बोर्ड रिप्लेस करे हुए। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों जैसे आपने देखा हमने अपना मोबाइल बैक पैनल हटाने के बाद मदरबोर्ड के ऊपर के सारे क्लिप हटा दिए हैं और मदरबोर्ड हम बाहर निकाल रहे हैं अपने ओपनर के सहारे से, क्योंकि हम पहुंच रहे हैं उस जगह पर जहां से ये charging का एरर इशू क्रिएट होता है। तो दोस्तों जहां देख रहे हो मैंने अभी अपना ओपनर लगाया, ये जो प्रिंट हमारे छः प्रिंट नज़र आ रहे हैं दोस्तों, इन प्रिंटों पर हमने टैप लगा दिया है क्योंकि यही एक ऐसा रास्ता है जहां से शॉर्टिंग आती है और Charging Error होता है। तो दोस्तों जो हमारे मेन पीसीबी के जो सेंसर वाले कनेक्टर थे हमने इनको क्लीन कर दिया इन पर ताकि कोई मॉइस्चर ना हो और ये जो इसके अंदर शॉर्टिंग और जो एरर आ रहा है charging का वो ना आए। तो दोस्तों आपने देखा वो टैपिंग करने के बाद हमने अपना क्लीन करने के बाद मोबाइल के मदरबोर्ड को वापस हमने फिट करना स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों अभी हम आपको दिखाएंगे इसकी charging की जो problem हमारी एरर charging का चल रहा था वो बिल्कुल हट चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आया होगा। आप इस charging के एरर से परेशान होंगे तो ये आपके लिए बड़ा हेल्पफुल वीडियो रहेगा। तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें इस वीडियो को ताकि उनको किसी तरह की परेशानी, उनके सामने अगर इस तरह की एरर charging आए और उनको इस आ, problem का Solution ना आता हो तो इस वीडियो के सहारे देखकर वो इस problem को बड़ी आसानी ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मोबाइल पैक करने के बाद अब हमने अपना बैक पैनल फिट कर दिया है। अब ये charging पे लगा दिया दोस्तों, charging पे लगाएंगे और दिखाएंगे हमारा Charging Error कितनी आसानी ट्रिक से हट चुका है। तो दोस्तों charging हमारी स्टार्ट हो गई है और देखिए हमारा ये Charging Error रिजल्ट आपके सामने Charging Error हट चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और दोस्तों में शेयर करना।